Welcome to Garud Institute of Excellent Education. आज हम 10th स्टैंडर्ड का linear equation in two variables start करेंगे। पहले तो आप समझेंगे कि linear equation in two variables topic क्या है, किस बारे में है। तो सबसे पहले एक इक्वेशन क्या होता है, इक्वेशन आपको मालूम रहेगा। कोई भी अगर आपके पास एल एच एस है, एल एच एस का मतलब क्या है और आर एच एस का मतलब क्या है, ये तो मालूम ही होगा। Left hand side and right hand side, अगर ऐसा कुछ दिया है, ऐसा कुछ स्ट्रक्चर है, मैथमेटिकल स्ट्रक्चर है, बीच में इक्वल्स टू है, तो उसको इक्वेशन बोला जाता है, समझे, इसको इक्वेशन बोला जाता है। अब linear equation, linear equation यानी linear equation यानी कोई भी एक इक्वेशन जिसकी डिग्री वन हो, ओके, जिसकी डिग्री वन हो, जैसे five m is equals to six, इसकी डिग्री वन है। डिग्री माने जो रहता है index, two raise to three, two raise to four, ऐसा रहता है ना, रेस टू, ये, ये जो होता है इसको डिग्री बोला जाता है। इसमें ये थ्री और फोर के जगह पे अगर वन रहा तो ये linear equation हो जाएगा, ओके, ये हो जाएगा linear equation. अब linear equation in two variables, in two variables माने दो variables आ जाएंगे। Variables माने X, Y, Z, M, P, Q, numbers के अलावा जो भी लेटर्स हम यूज़ करेंगे इक्वेशन में वो उसको variables बोला जाता है, ओके। अब एक linear equation का सिंपल सा एक जनरल इक्वेशन क्या है, एक जनरल इक्वेशन अपने पास है, जनरल इक्वेशन, जनरल इक्वेशन अपना क्या है, A X plus B Y plus C is equals to zero. ये जनरल है, इसको नोट कर लेना, हमेशा याद रखना। ये एक बेसिक फॉर्म है linear equation in two variables का। यहाँ पर देखो variables, अब ये जो ए है और ये जो बी है, A and B is equals to real numbers, real numbers, okay. ये जो है ए और बी जो है वो रियल नंबर्स होंगे हमेशा, माने ए और बी के जगह पे हमेशा रियल नंबर होंगे। और ये एक्स और ये वाई, ये जो दो है वो क्या है, एक्स और वाई, ये क्या है, variables है, ओके, ये क्या है, variables है। और ये जो सी है वो तुम्हारा कोई भी नंबर हो सकता है, रियल नंबर हो सकता है, ओके, कोई भी रियल नंबर हो सकता है, पर वो हमेशा अकेला होगा, उसके साथ कोई भी वेरिएबल नहीं होगा, ओके। एक तो ये है, तुम्हें ज़्यादातर, ज़्यादातर इक्वेशन जो है linear equations वो ऐसे फॉर्म में दिखेंगी कुछ, two x plus three y is equals to four. अब बोलोगे ये और ये तो सेम ही नहीं है, यहाँ पर ए है, एक्स है, बी है, वाई है, पर सी तो है ही नहीं। अब मैं ला के दिखाता हूँ आपको, two x plus three y, ये प्लस फोर को शिफ्ट कर दो इज इक्वल टू के साइड होके क्या हो जाएगा वो minus four is equals to zero. अब देखो यहाँ से कंपेयर करो, ये वाला इक्वेशन और ये वाला इक्वेशन कंपेयर करो। देखो ए के जगह पे टू है तो ए बन गया मेरा टू, एक्स के जगह पे एक्स है। मैंने क्या बोला था, एक्स और वाई जो है वो variables है, variables तो रहेंगे ही। फिर वाई के जगह पे वाई है। उसके बाद देखो जो थ्री है, बी के जगह पे क्या है, b is equals to three, और सी के जगह पे क्या है, प्लस फोर नहीं बोल देना, देखो माइनस फोर है, साइन माइनस है तो माइनस फोर आ जाएगा। ओके, समझ गए। ये एक ओवरऑल समरी है linear equation in two variables. हम पढ़ने क्या वाले हैं, linear equation क्या होता है, इक्वेशन मेन बात क्या होता है, उसके बाद linear equation क्या होता है, और फिर आ, ये अपना टू variables क्या होता है, in two linear equation in two variables. समझ गए। linear equation का जनरल फॉर्म ये है और एग्जाम्पल ये है। ओके, समझ गए। देखो यहाँ पर भी डिग्री वन है, यहाँ पर भी डिग्री वन है, डिग्री वन डिग्री वन, सबकी डिग्री वन कंपलसरी है। linear equation एक ऐसी चीज़ है जो इक्वेशन, linear equation कोई भी अगर linear equation देखोगे आप तो डिग्री हमेशा वन ही होगी, कहीं भी चेक कर लेना। ओके, चलो इतना नोट कर लो। देखिए अब इतना नोट कर लिया है आपने। अब मैं बताता हूँ आपको linear equation in two variable जो आपके टेंथ के, टेंथ का ये टेंथ स्टैंडर्ड का है, तो मैं बताता हूँ ओवरऑल अपने चैप्टर में करना क्या है अपने को। देखो सबसे पहले तुम नाइन्थ से तो ऑब्वियसली बात है नाइन्थ होके तुम टेंथ में आए हो, तो नाइन्थ में तुमने एक मेथड सीखा था linear equation को सॉल्व करने का, वो भी टू variables ही था, तो उसका नाम क्या था, साइमल्टेनियसली। क्या, साइमल्टेनियसली, हम्म, साइमल्टेनियसली। अब अब linear equation जो है, linear equation in two variables, हम्म हम्म बादल बन गए। चलो linear equation in two variables. अब ये जो टॉपिक है इसमें पूरे चैप्टर में अपने को क्या क्या पढ़ना है मैं बता देता हूँ। देखो सबसे पहले आपको इक्वेशन जो है वो सॉल्व करना है साइमल्टेनियसली, साइमल साइमल्टेनियसली जो नॉर्मल मेथड है कंपेयर करके। फर्स्ट इक्वेशन रहेगा, सेकंड इक्वेशन रहेगा, ओके। उसके बाद तुमको मल्टीप्लाई या सब मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, वेरिएबल सेम लाना पड़ेगा, मालूम है ना, कोएफिशिएंट जो होता है यानी टू टू थ्री थ्री ये सब जो है सेम ला के फिर उसको तुमको x और y की वैल्यू मिलेगी। x की वैल्यू मिलेगी पहले या फिर y की वैल्यू मिलेगी, उसको सब्सटीट्यूट करके x और y की दोनों की वैल्यू मिल जाएगी। ये नॉर्मल मेथड है साइमल्टेनियसली, ये मैं सिखाऊंगा वापस एक बार। अगर तुमको जल्दी है तो नाइन्थ स्टैंडर्ड का मेरे मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाओ, प्लेलिस्ट लगा दे रहा हूँ नाइन्थ स्टैंडर्ड का, उधर भी मैंने सिखाया हुआ है। ओके, नाइन्थ स्टैंडर्ड में ये मेथड सीख चुके हो। उसके बाद अब सेकंड मेथड तुमको सीखना है ग्राफिकल मेथड।
ग्राफिकली तुमको एक्स एंड वाई की वैल्यू ढूंढनी है। अब ये कैसे होगा, देखो यहाँ पर भी एक इक्वेशन दिया होगा, सेकेंड इक्वेशन दिया होगा। हम्म, मैं शॉर्ट में बता दे रहा हूँ करना क्या है। फर्स्ट इक्वेशन दिया रहेगा, सेकंड इक्वेशन दिया रहेगा, उसके बाद आपको एक ऐसा कॉलम बनाना है एक्स का वाई का, हम्म, एक्स का और वाई का, तीन वैल्यूज़ इधर बना लो और एक कॉलम बनाओ एक्स का और वाई का, तीन वैल्यूज़ इधर तुम कैलकुलेट कर लो। जैसे एक्स अगर टू डालूंगा फर्स्ट इक्वेशन में तो वाई की वैल्यू मुझे कुछ मिलनी चाहिए, फिर ऐसे कर करके तुम ये वाला कॉलम भर देना, ये वाला कॉलम भर देना। उसके बाद तुमको यहाँ पर पॉइंट्स मिलेंगे, यहाँ पर पॉइंट्स मिलेंगे। अब ग्राफ में, ग्राफ में ये आपको मालूम है नॉर्मली ये एक्स एक्सिस होता है, बराबर, और ये होता है वाई एक्सिस, हम्म, ये होता है एक्स एक्सिस और ये होता है वाई एक्सिस। तो ये जो तुमको पॉइंट मिले, समझो यहाँ पर ये वाले इक्वेशन में तुमने डाल के, मतलब फर्स्ट इक्वेशन में डाल के अगर तुम एक्स के जगह पे टू डाल रहे हो तो वाई अगर मिल रहा है तुमको वन, फिर थ्री टू सिक्स वन ऐसा कुछ मिलेगा, कुछ भी रैंडम मिल सकता है। हाँ, उसके बाद यहाँ पर भी समझो टू टू फोर वन और एक सिक्स थ्री समझो, हम्म, ऐसा कुछ मिल गया। अब ये जो पॉइंट्स है वो तुमको प्लॉट करने हैं ग्राफ में। तो ये वाले, ये वाला, ये वाला जो एक बॉक्स है, ये एक्स वाई का जो पहला बॉक्स है, उससे तुमको एक लाइन मिलेगा, समझो यहाँ पर मिल गया वो लाइन। एक नॉर्मली बता रहा हूँ, ये सब पॉइंट्स अगर सच में, सच में प्लॉट करोगे तो ये वाला लाइन नहीं मिलेगा, वो तुमको कैलकुलेट करना पड़ेगा एक एग्जांपल से, हम आगे देखेंगे। ओके, तो समझो एक ये लाइन मिल गया और ये दूसरे वाले बॉक्स से समझो अपने को ये वाला लाइन मिल गया। तो दो लाइन जहाँ पर इंटरसेक्ट करेंगे ये वाले पॉइंट पे, इंटरसेक्ट माने काट देंगे एक दूसरे को, हाँ, जो पॉइंट पे काटेंगे वही पॉइंट अपना क्या होगा, एक्स एंड वाई। उस पॉइंट पे जो ये, ये ऐसे और ऐसे करके अपन एक्स का ये वाला जो पॉइंट है और ये वाला जो पॉइंट है एक्स एक्सिस पे और वाई एक्सिस पे, वही अपना एक्स एंड वाई होगा। सिंपल, ये है ग्राफिकल मेथड। तीसरा, तीसरा और इम्पोर्टेंट है, इसको बोलते हैं Cramer's rule. Okay, Cramer's, Cramer's rule. Okay, Cramer's rule. उसके पहले तुमको डिटर्मिनेंट सीखना पड़ेगा। हम्म, determinant, determinant. Okay, Cramer's rule और डिटर्मिनेंट की बात हम आगे करेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें मैं अभी नहीं समझा रहा हूँ, बस समझा रहा हूँ कि पूरे लेसन में अपने को ये तीन चीज़ करना है। और लास्ट में एक एक्सरसाइज है, उसमें क्या करना है, जैसे वहाँ पर क्या दिया है, फ्रैक्शंस में दिया हुआ है, हम्म, जैसे थ्री One by x plus two one by y is equals to four, ऐसा कुछ इक्वेशन है। बताओ ये linear equation है कि नहीं? ऑब्वियसली बात है linear equation है क्योंकि सबकी डिग्री वन है। देखो three raise to one, one by x raise to one, two raise to one, one by y raise to one और फोर रेस टू भी वन ही है। ओके, सबकी डिग्री वन है। तो हम क्या करेंगे, अभी इतना कॉम्प्लिकेटेड तो हम सॉल्व नहीं कर सकते, तो हम सिंपल सा एक लॉजिक लगाएंगे, दिमाग लगाएंगे। जो वन बाय एक्स है उसको हम लिखेंगे एम, जो वन बाय वाई है उसको लिखेंगे हम एन, समझे? वन बाय एक्स को हम एम लिखेंगे, वन बाय वाई को एन लिखेंगे। फिर ये इक्वेशन कैसा बन जाएगा, three m plus two n is equals to four. अब बन गया, अब थोड़ा सा नॉर्मल दिख रहा है। अब ये कैलकुलेट करके जब हम एम और एन की वैल्यू निकालेंगे तो हमें मालूम है एम जो है वो वन बाय एक्स है और एन जो है वो वन बाय वाई है, बराबर। एम जो है वो वन बाय एक्स है, एन जो है वन बाय वाई है। तो हम सिंपल सा रेसिप्रोकल कर देंगे, तो m is equals to one by x है और n is equals to one by y है, बराबर। ये तो सिंपल सा मालूम है ना, तो हम रेसिप्रोकल कर देंगे। एम तो, एम तो समझो, समझो फाइव मिल गया, एन समझो मिल गया सेवन, तो एक्स कितना मिलेगा? हम्म? सिंपल सी बात है ना, रेसिप्रोकल कर दे यानी उल्टा कर दो, तो x is equals to one by five and y is equals to one by seven, ऐसा कुछ मिल जाएगा, समझे? ये होगा क्रैमर्स, क्रैमर्स रूल के बाद वाले एक्सरसाइज में, ये वाले लास्ट वाले एक्सरसाइज में ऐसा कुछ सम्स है। हाँ, मैं पूरे चैप्टर का ये ओवरव्यू है। ओके, अब अगले वीडियो से हम चैप्टर शुरू करेंगे। ओके, कॉपी करना है तो कर लो। देखो सबसे पहले साइमल्टेनियसली ये तुमने नाइन्थ में भी सीखा है, तो ये एक बार रिवाइज करेंगे हम लोग। फिर ग्राफिकली, ग्राफिकली भी बहुत अच्छा मेथड है, पर इतना एक्यूरेट नहीं माना जाता क्योंकि ये रियल लाइफ में ज़्यादा यूज़ नहीं होता। उसके बाद क्रैमर्स रूल, ये बहुत जगह पे यूज़ होता है, लिटरली बहुत जगह पे, रियल लाइफ में भी और mathematics के बहुत सारे ब्रांचेस में भी यूज़ होता है। ओके, ये ध्यान से सीख लेना, डिटर्मिनेंट्स और क्रैमर्स रूल ध्यान से सीख लेना एकदम। चलो कॉपी कर लो, देख लो, I hope कर लिया होगा। चलो I hope आपको लेसन का ओवरव्यू मिल गया होगा। तो अगले जो वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे अपना सिखाना, मेन जो एक्सरसाइज है वो स्टार्ट करेंगे, सब कंसेप्ट सीखेंगे। तो चैनल पे बने रहना, नए हो SUBSCRIBE करके जाना और लाइक ज़रूर करना अगर पसंद आए तो। मैं एंड स्क्रीन लगा रहा हूँ, उस पर जाके ज़रूर प्ले, प्लेलिस्ट चेकआउट करना। ओके, चलो मिलते हैं अगले लेक्चर में।